नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। आ गया है यारों का यार होस्ट राहुल भोज। ऐसा लग रहा है जैसे मनीषा को अपनी तरफ की कहानी बताना कहीं ना कहीं उसके लिए ही उल्टा पड़ रहा है। आप लोगों को इस वक्त बताना चाहता हूं कि जब से मनीषा ने 12 बजे आज के दिन 30 तारीख को एक बड़ा खुलासा किया कि भाई एल्विश जानबूझ के कंट्रोवर्सी क्रिएट करता है, एल्विश जो है उसने इस कदर जो है मेरे, मेरे ही फेम को और एलविशा के जो फैंडम है उनको जो है ठेस पहुंचाई है। हालांकि वो इस वीडियो में ये बात भी बोलते हुए नजर आई थी कि यार आप जो है, अ, एल्विश को भी उतना ही प्यार दीजिए और कोई नफरत मत कीजिए। लेकिन, लेकिन सोशल मीडिया पे अब बड़े ही अलग तरीके का एक ट्रेंड चालू हो गया है दोस्तों। आप लोगों को बताना चाहता हूं कि Manisha Rani की डिग्निटी, एक विमेन की डिग्निटी पर सवाल खड़े हो गए हैं, जहां पे मनीषा की अलग-अलग वीडियोस को पोस्ट किया जा रहा है और बोला जा रहा है कुछ हैशटैग्स के साथ, जिनमें से एक है संजय की छमिया मोनिशा, फिर उसके बाद मनी ट्रैपर मनीषा हैशटैग्स, और एक चल रहा है हैशटैग फेम खोर मनीषा। जी हां दोस्तों, और मनीषा के जितनी भी पुरानी वीडियोस हैं उनको कोलैबोरेट करके मन-, मर्दों को देख के फिसलती है मनीषा। ये देखिए, ये अलग-अलग जो लड़कों के साथ उन्होंने अपने चैनल के लिए वीडियो बनाई है, उसमें मनीषा को बदनाम करने की एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है। और ये कहा जा रहा है कि मनीषा जो है वो कैरेक्टरलेस है और मनीषा जो है उसको लेकर तरह-तरह की, की बातें, सिर्फ एक unfollow का मामला है, सिर्फ एक you know इतनी सी दोस्तों के बीच में ऑनलाइन बात है, इतने में इतनी सारी चीजें करना क्या ये जरूरी है? ये सबसे बड़ा सवाल उठता है और ये एक, एक, एक व्यक्तित्व को बताता है कि आखिरकार समाज किस तरफ जा रहा है। तो दोस्तों इस पर आपको क्या है कहना, कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलता हूं मैं।